प्रिय दोस्तों नमस्कार आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एसको ज कप पढ़ते हैं जो के नीचे नुक्ता होने के कारण इसका उचारण ज होता है अल्थात इस वाले जो में स की धन्नी निकल जाते हैं आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एसको ज कप पढ़ते हैं देखे एसको ज कप पढ़ते हैं और इसे अच्छी तरह समझते हैं देखे यदि यदि किसी सब्द के अंत में बीई जी डबल जी जी इई आई इएप वाई हो और उसके बार एस हो तो वहां पर एस का उचारण ज क्या जाएगा उधारण के लिए आपके सामने कोई सब्द है इस सब्द के अंत में डबल जी है जो की हमारी इस नियम का पालन करता है और अंत में एस बी है तब इस वाले एस का उचारण ज क्या जाएगा तब इस सब्द का संपूँ उचारण होता है एग्ज ठीक उसी प्रकार यहाँ पर सब्द के अंत में डबल जी है और उसके बाद एस भी है तो यहाँ पर एस को ज पड़ा जाएगा तब इस सब्द का संपूँ उचारण होता है बैग्ज ठीक उसी प्रकार यहाँ भी सब्द के अंत में वाई है जो हमारे इस नियम का पालन करता है उसके बाद एस भी है तो एस का उचारण ज होगा तब हम इस सब्द को पढ़ते हैं ट्वाइज अब इसकी परभासा पर चलते हैं दिखी एस को ज कब पढ़ते हैं यदि किसी सब्द के अंत में बी ई जी डावल जी जी आई ई एफ वाई हो और उसके बाद एस हो तो वहाँ पर एस को ज पढ़ा जाता है उधारण के लिए आपके सामने है एग्ज बैग्ज ट्वाइज इन तीनों उधारणों को आपको भली भात समझा दिया गया था इस वीडियो में इतना ही थैंक यू, have a nice day